नमस्कार, जय माता दी सबको। स्वागत है आपका हमारे चैनल Astro Bani में। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे और आशा करती हूँ कि आपको मेरी वीडियोस भी पसंद आ रही होंगी। बहुत प्यारे प्यारे कमेंट्स आते हैं आप लोगों के, बहुत प्यारा रिस्पॉन्स आता है आप लोगों का और बहुत प्यारे मैसेजेस पढ़कर बहुत अच्छा लगता है, बहुत दिल को खुशी मिलती है। तो आप सभी का तहे दिल से बेहद बेहद बहुत बहुत शुक्रिया और माता रानी की ऐसे ही कृपा आप सब पर बनी रहे, आप सब तंदुरुस्त रहें, मुस्कुराते रहें, हंसते रहें और आपकी हर एक मनोकामना बेहद जल्दी पूरी हो। आज की जो मेरी वीडियो का टाइटल है वो मुझे रिक्वेस्ट बहुत आई थी कि इस टॉपिक पे ऊपर आप एक और वीडियोस बनाएं। मैंने आगे भी वीडियो बनाई है, आप चेक कर सकते हैं। एक और वीडियो आपके लिए लेकर आई हूँ, बहुत ही बढ़िया है, असरदार है। है ये उसी तरीके की है, ये vashikaran ही एक तरीके का, लेकिन इसमें हल्का सा अलग ये है कि इसमें आपको दूसरे व्यक्ति के मन में बेहद प्रेम, सच्चा प्रेम अपने लिए जो आप पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं और अगर नहीं हो रहा, आप चाहते हैं कि उसके मतलब उस व्यक्ति के दिल में आपके लिए सच्चा प्यार पैदा हो जाए ऑटोमेटिकली, आपको कुछ भी ना करना पड़े, क्योंकि आप उससे बेहद प्यार करते हैं, बेहद मोहब्बत करते हैं और चाहते हैं कि वो व्यक्ति भी आपसे इतनी ही मोहब्बत करे या इससे भी ज़्यादा मोहब्बत करे। तो आपको क्या करना है कि उसके दिल में ऑटोमेटिकली रातों रात ही आपके मन में, आपके मन में तो है ही है प्यार, उसके मन में भी आपके लिए फीलिंग्स आ जाए, प्यार आ जाए, मोहब्बत आ जाए, जिससे कि वो आपसे खुद बात करे, खुद मैसेज करे, खुद आकर आपको बुलाए, खुद आकर कॉल करे। ये उन लोगों के लिए है जो व्यक्ति किससे प्यार करना चाहते हैं पर इजहार नहीं कर पा रहे हैं। इसके अलावा अगर आपका ब्रेकअप हो चुका है तो आप ये उपाय कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप पति पत्नी हैं, आपके रिश्ते ख़राब हो गए हैं, divorce तक बात चली गई है, या लड़की या पत्नी आपको छोड़ गई है, या गर्लफ्रेंड आपको छोड़ गई है, या लड़की नहीं मान रही है, उसके पेरेंट्स नहीं मान रहे, या लड़की आपके प्यार को नहीं समझ रही, हर एक <clears throat> उसमें कैटेगरी में आप ये उपाय कर सकते हैं, क्योंकि इसका मेन मोटिव है सामने वाले व्यक्ति के लिए आपके मतलब उसके मन में आपके लिए प्यार पैदा करना। मेन मोटिव यही है इसका। तो ये किसी के ऊपर भी लागू हो सकता है। आप लड़की हैं तो किसी लड़के के ऊपर कर सकते हैं, पति के ऊपर कर सकते हैं, बॉयफ्रेंड के ऊपर कर सकते हैं। तो वही सेम प्रोसेस लड़कों के लिए भी है। अगर बेहद मोहब्बत है, बहुत सीरियस है उसके लिए, तो ये चीज़ ज़रूर करे, आपको फ़ायदा पहुंचेगा। रातों रात उसके मन में आपके लिए फीलिंग्स आएंगी और वो खुद आपसे बात करने के लिए आ जाएगी, आपको कॉल करेगी या आपसे बात करने के लिए आएगी, आपको रिस्पॉन्स देना शुरू हो जाएगी। ये इस वीडियो का दावा है, यकीन मानकर कीजिएगा जो इसमें उपाय बताए गए हैं।
कोई भी चेंजेस आपने नहीं करने हैं। जैसा मैं आपको शुरू से बताती हूँ कैसा करना है, किस दिन करना है, किस टाइम करना है, कैसे बैठना है, सारा आपको बताऊँगी। तो उसी तरीके से आपने वही प्रक्रिया करते हुए ये उपाय करना है, तो आपका जो काम होगा बहुत ही बढ़िया तरीके से होगा, यकीन मान के ज़रूर करिएगा। तो शुरू करते हैं उपाय आपने करना कैसे है। इस उपाय के लिए शनिवार का दिन लेना है, सैटरडे का दिन लेना है। vashikaran देखिए, vashikaran के लिए ज़्यादातर शनिवार का दिन लिया जाता है, तो इसमें भी आपने शनिवार का दिन ही लेना है। इसमें शाम का समय है, मैं आपको पहले समय बताती हूँ कब से कब तक है कि उस ना उससे आगे ये प्रक्रिया होगी ना उससे पहले होगी। समय है सात से सवा सात तक, सात से सवा सात यानी कि पूरे सात बजे से लेके सात पंद्रह तक शाम के समय, ना सात बजे से पहले ना सात पंद्रह के बाद। कई लोग ऑफिस में हैं, काम करते हैं, एक दिन जल्दी आ जाए। कई लोग क्योंकि मुझे कमेंट्स भी करते हैं कि हम इतने समय में कर सकते हैं, तो ये चीज़ नहीं होगी। सात से सवा सात बजे का ही समय है, इतने बजे ही आपने करना है। अब आपने करना कैसे है ये प्रक्रिया आपको बताती हूँ। इसमें आपने एकांत जगह पर, अगर तो आपका बेडरूम है तो बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि बेडरूम में ही आप सोते हैं, उठते हैं, आपके जो ख्याल होते हैं, आपकी जो बातें होती है खुद से या भगवान से या किसी भी व्यक्ति तक अपनी बातों को पहुंचाना, किसी को मिस करना, वो सारी जो एक एनर्जी होती है वो सारी आपके बेडरूम में होती है। तो ये जो प्रक्रिया है अपने बेडरूम में ही करें। करनी कैसे है आपने, आपने ज़मीन पर बैठ जाना है, चौंकड़ी मारकर ज़मीन पर बैठ जाना है। एक सफ़ेद कागज़ लेना है, उसमें मंत्र बताऊंगी, उसका करना क्या है वो भी बताऊंगी। आपने ज़मीन पर बैठ जाना है, एक सफ़ेद कागज़ ले लेना है, लाल पेन लेना है। उस पेन से आपने सबसे कागज़ में सबसे पहले ऊपर उस व्यक्ति का नाम लिखना है, कागज़ में ऊपर उस व्यक्ति का नाम लिखना है, नीचे आपने मंत्र लिखना है। मंत्र है या तुरंत मरी या हाल मरी, मैं लिख दूंगी डिस्क्रिप्शन में, या तुरंत मरी या हाल मरी। ऊपर नाम चिट्ठी के, वो लेटर के ऊपर नाम पेपर के नीचे आपने मंत्र लिख देना है। ये लिखने के बाद आपने क्या करना है मैं आपको बताती हूँ। इसमें आपने लेफ़्ट हैंड की थर्ड फिंगर को अपने दिल के पास रखना है इस तरीके से, पूरे हाथ को नहीं, लेफ़्ट हैंड की थर्ड फिंगर को दिल के पास इस तरीके से रखना है। उसके बाद आपने उस पेज के ऊपर लगातार नज़र टिका कर देखना है और ये जो मंत्र है, पहले तो उस व्यक्ति का नाम आपने ग्यारह बार लेना है। उस व्यक्ति का नाम ग्यारह बार लगातार लेने के बाद ये जो मंत्र है या तुरंत मरी या हाल मरी, इसको आपने इक्कीस बार बोलना है चिट्ठी की तरफ, वो पेज की तरफ देखते हुए लगातार, और उंगली आपकी यहीं होनी चाहिए।
जो लेफ़्ट हैंड होता है उसकी जो थर्ड फिंगर होती है उसी में ही एंगेजमेंट रिंग डलवाई जाती है। इसका बहुत बड़ा पीछे एक लॉजिक है, एक कारण है, क्योंकि इस उंगली की जो नस होती है, जो नसें होती हैं, वो यहाँ से डायरेक्ट आपके दिल तक पहुँचती है, इसलिए इसी उंगल में आपको अंगूठी डलवाई जाती है। इसीलिए आपने जो थर्ड फिंगर है यहाँ पर दिल के पास रख देनी है और चिट्ठी की तरफ वो लेट वो जो पेज की तरफ नज़र टिकाते हुए वो पहले नाम बोलना है ग्यारह बार, फिर मंत्र बोलना है इक्कीस बार। उसके बाद जब आप इक्कीस बार मंत्र बोल देंगे उसके बाद आपने क्या करना है कि एक ग्लास पानी में उठ जाना है, आपने खड़े हो जाना है। उसके बाद एक गिलास पानी लेना है, वो चिट्ठी को उस पानी में डाल देना है और आपने पी लेना है। छोटा सा पेज ले सकते हैं, नहीं ज़्यादा बड़ा लेना है तो छोटा सा पेज ले लें और उस पानी में डालें। उठने के बाद पानी में डालकर उस चिट्ठी को आपने वो पानी पी लेना है। ये प्रक्रिया सिर्फ और सिर्फ शनिवार के दिन होगी, शाम के सात बजे से सवा सात बजे के बीच ही होगी, ना पहले ना बाद में। और इस प्रक्रिया करने के बाद आप देखेंगे कि एक ही दिन में आपको रिस्पॉन्स आना शुरू हो जाएगा। आपको या तो कॉल आएगी या तो आपसे बात होगी, आपका रिस्पॉन्स मिलना आपको शुरू हो जाएगा। प्यार उसके मन में आपके लिए जागना शुरू हो जाएगा, आपके लिए मोहब्बत जागनी शुरू हो जाएगी। मोहब्बत कोई ऐसी वैसी नहीं होगी, बहुत सीरियस होगी। इसलिए अगर आपने ये उपाय करना है तो सिर्फ उसी के लिए करें जिसके लिए आप सीरियस हैं, क्योंकि अगर दूसरा व्यक्ति आपके लिए सीरियस हो गया तो आपको परेशानी हो सकती है। अगर आपको उसे बाद में छोड़ना पड़े या कुछ भी, अगर उसके लिए बहुत सीरियस है, उससे शादी करना चाहते हैं, आपके लिए अच्छी है वो, आप उसके लिए सही हैं, तो ये ज़रूर करें। रातों रात ये चीज़ उसके साथ होनी शुरू हो जाएगी। उसके मन में आपके लिए मोहब्बत, आपके लिए रिस्पेक्ट, आपके लिए प्यार आना शुरू हो जाएगा और आप देखेंगे कि वो व्यक्ति खुद आपसे आके बात कर रहा है, आपसे पहल कर रहा है, आपसे अपने प्यार का इजहार कर रहा है और विवाह तक भी आपका ज़रूर होगा उससे। तो यही है जो मैं इस वीडियो में बताना चाहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। इसको ज़रूर करिएगा, आपको ज़रूर असर दिखेगा। और इसी के साथ मैं वीडियो को समाप्त करती हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, इसे कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।